उल्लू की मूर्खता। अरे, तुमने क्या किया? ये मेरे बच्चे थे, मैंने अपने दोस्त के बच्चों को खा लिया। शोर सुनकर पड़ोस के चमगादड़ उल्लू के घर पर इकट्ठा हो गए, जहां उल्लू eagle के साथ बहस कर रहा था। वो गुस्से में था जा रहा है। उल्लू रोया और अपने पड़ोसियों से कहा,
क्या यह नए साल की खुशी में जंगली पक्षियों के लिए एक दावत थी? जी, लेकिन वो बेवफा निकली, मेरी दोस्त नहीं, बल्कि मेरी दुश्मन, और आज उसने मेरा खा लिया बच्चे।
उल्लू रो रहा था। बच्चों के दुख से उसके आंसू नहीं रुक रहे थे। अपने पड़ोसी की हालत देखकर चमगादड़ भी बाज को कोसने लगे। चील ने उन्हें चुप करा दिया और कहा,
तुम सब उसके पड़ोसी हो, है ना? पहले मेरी बात सुनो, फिर तुम फैसला करो। चील ने कहा, अब तक तुमने आधी कहानी सुनी है, तुम लोग पूरी बात नहीं जानते। बस अपने पड़ोसी से पूछें कि उसकी प्रतिक्रिया क्या थी जब मैंने उससे पूछा कि मैं आपके बच्चे को कैसे पहचानूंगा।
सभी चमगादड़ों ने उल्लू की ओर देखा और उससे पूछा, हाँ, तुमने मुझे क्या बताया? हमें भी बताओ। ये आवाज सुरीली है, उनके हाथ नर्म और सफेद हैं, उनके पंख चमकीले हैं। आपने मुझे यह बताया। चमगादड़ ने आश्चर्य से कहा, चील को अपने बच्चों के बारे में ये बातें बताईं? बाज ने कहा,
अब मुझे बताओ, यह किसका दोष है? मैं शिकार की तलाश में इधर उधर उड़ रहा हूँ। जब मैंने चार या पांच को देखा घोंसले में काले चूजे, कुरूप, मोटे और कर्कश आवाज में हूटिंग, मैंने सोचा कि ये बच्चे मेरे दोस्त उल्लू नहीं हो सकते, क्योंकि न तो वे सुंदर थे और न ही उनकी आवाज। यह मधुर और मधुर है। मैंने उन्हें यह सोचकर खा लिया। क्या आगे हुआ जो आप सब देख रहे हैं?
यह बाज की गलती नहीं है, सारा दोष आपका है। आपने अपने बच्चों के बारे में सही जानकारी नहीं दी, इसलिए आपको नुकसान उठाना पड़ा। वास्तव में हर माता-पिता सोचते हैं कि उनके बच्चे बहुत सुंदर हैं, लेकिन तथ्यों को छिपाना कभी-कभी महंगा होता है।